हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम एक Navigation Issue को डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें बहुत सारे लोगों को ये दिक्कत आती है कि अगर वो नेविगेशन सेम तरीके से, अगर इस तरीके से नेविगेशन को कॉल करते हैं तो समटाइम्स काम कर जाता है नेविगेशन के लिए, बट कभी-कभी अगर आप इसको ड्रॉअर ओपन करने के लिए या क्लोज करने के लिए यूज करते हो तो आ, जो ड्रॉअर का फंक्शन होता है ओपन ड्रॉअर या क्लोज ड्रॉअर, इस तरीके के फंक्शन अनडिफाइंड आते हैं और इशू आपको फेस करने को मिलता है। तो कंफ्यूजन ये होती है कि किस तरीके से हम नेविगेशन को यूज करें। कभी-कभी हम प्रॉप से निकाल लेते हैं और कभी-कभी हुक्स की हेल्प से बनाते हैं। तो आज बिल्कुल एक एग्जांपल लेके इसको समझते हैं तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि कब कौन सा नेविगेशन यूज करना है, कब प्रॉप वाला यूज करना है और कब इस तरीके से बना के हम यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना। स्टार्ट करते हैं। तो अगर हम पहला एग्जाम्पल समझें कि मैंने यहाँ पे क्या किया, एक नेविगेटर बनाया है, सबसे पहला वाला नेविगेटर जिसे हम स्टैक नेविगेटर बोल रहे हैं यहाँ पे, जिसके अंदर मैंने दो स्क्रीन सेट करी है। पहली इंट्रो स्क्रीन जो यहाँ पे आपको सामने दिख रही है, दूसरी स्क्रीन मैन है। तो अगर आप इंट्रो स्क्रीन पे हम जाते हैं यहाँ पे तो देखते हैं कि मैंने यहाँ पे एक नेविगेशन बनाया है यूज नेविगेशन की हेल्प से। क्यों? क्योंकि इस बटन पे क्लिक करके मुझे दूसरी स्क्रीन पे जाना है। ठीक है, अगर मैं इस नेविगेशन को यहाँ पे प्रिंट करता हूँ तो यहाँ पे मुझे कुछ ये नेविगेशन देखने को मिलता है, ये ऑब्जेक्ट जिसके अंदर dispatch, go back, pop, pop to pop, navigate, ठीक है, get parent, can go back, और ना ये सारे फंक्शंस देखने को मिलते हैं जो एक हमारे स्टैक नेविगेटर से रिलेटेड है, एक स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन पे जाने के लिए, बैक जाने के लिए, डिस्पैच करने के लिए, वगैरह वगैरह। इसमें ड्रॉअर का कोई भी एनवायरनमेंट नहीं है, अभी भी कोई भी ड्रॉअर से इसमें इसका कोई भी मतलब नहीं है। बट जब मैं इस स्क्रीन से नेक्स्ट स्क्रीन पे जाता हूं, ठीक है, यहाँ ये एक स्क्रीन जो है मेन वाली, एक्चुअल में मैंने कैसे बनाई है, एज ए ड्रॉअर नेविगेटर। देखो इसे देख सकते हो, यहाँ पे मेन पे हम आएंगे तो मैंने इसे ड्रॉअर नेविगेटर की तरह बनाया है। ठीक है, अब अगर मैं इसमें डिफॉल्ट स्क्रीन कौन सी दिखाई मैंने, होम, यहाँ पे मैं जाता हूँ, ये स्क्रीन किसकी हुई, ड्रॉअर नेविगेटर की। तो अगर मैं यहाँ पे कंसोल करूं, सेम नेविगेशन है ना, अगर मैं इस इस नेविगेशन को कंसोल करता हूं तो आपको फर्क समझ में आएगा। कंसोल डॉट लॉग और नेविगेशन। अगर मैं इसको सेव करूं तो देखो यहाँ पे मुझे एक नेविगेटर मिल रहा है जिसमें देखो क्लोज ड्रॉअर, ठीक है, यहीं कहीं पे हमें ओपन ड्रॉअर का भी फंक्शन मिल जाएगा। मतलब हमें ड्रॉअर से रिलेटेड, देखो ओपन ड्रॉअर, अब मुझे ड्रॉअर, क्योंकि मैं ड्रॉअर के नेविगेटर के अंदर आ गया हूं तो मुझे ड्रॉअर से रिलेटेड फंक्शंस मिल रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि ये नेविगेशन कैसे काम करेगा, अभी ड्रॉअर के लिए अच्छे से काम करेगा। लिखने का तरीका बिल्कुल सेम है, कोई भी फर्क नहीं है।
यही चीज कस्टम ड्रॉअर के साथ ट्राई करके देखूं। कस्टम ड्रॉअर का मतलब ये है कि देखो अभी तक हमने एक स्क्रीन का देखा, ड्रॉअर स्क्रीन का देखा, अगर ये जो ड्रॉअर हम साइड में बना रहे हैं इसको मैंने कस्टम बना दिया, क्योंकि मैं यहाँ पे बटन दिखा रहा हूँ, अगर इसके अंदर हम नेविगेशन के ऑब्जेक्ट को चेक करें तो इसके अंदर क्या होगा कि एक्चुअल में इसके अंदर होना चाहिए था क्या, सेम, इसके अंदर भी क्लोज ड्रॉअर का ऑप्शन होना चाहिए था, ओपन ड्रॉअर क्लोज ड्रॉअर के फंक्शंस भी इसके अंदर अवेलेबल होने चाहिए थे। बट अगर हम यहाँ पे जाएंगे, कहाँ पे, कस्टम ड्रॉअर में, तो आप देखोगे अगर मैं इसको कॉन्स्ट, सॉरी कंसोल करता हूँ नेविगेशन को, तो यहाँ पे मुझे ना ओपन और क्लोज ड्रॉअर नहीं मिलने वाले हैं। अब दिक्कत क्या हो जाती है, बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अपनी साइड मेन्यू को क्लोज करने के लिए क्लोज ड्रॉअर यूज करते हैं, सेम इसी तरह नेविगेशन लेके। इसको मैं अगर सेव करूं यहाँ पे, तो यहाँ पे मैं देखूंगा कि भाई ये है, ठीक है, पहला वाला तो हमारा जो अभी वो वाला था, ठीक है, दूसरा वाला ये है। इसके अंदर आपको कहीं पे क्लोज ड्रॉअर ओपन ड्रॉअर नाम का कोई भी फंक्शन नहीं मिलने वाला। इसका मतलब क्या है कि ये जो फाइल है ना, इसके अंदर से सिर्फ आप क्या कर सकते हो, एक स्क्रीन से दूसरे स्क्रीन पे मूव कर सकते हो, पर आप इससे ओपन और क्लोज ड्रॉअर नहीं कर सकते, बट जबकि करना चाहिए था क्योंकि ये तो ड्रॉअर के अंदर है, नहीं, इसलिए अब क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे इस तरीके से नेविगेशन काम नहीं करने वाला, यहाँ करेगा प्रॉप्स वाला। क्यों? क्योंकि ये स्क्रीन को हमने पास करा है एज ए कंपोनेंट, कहाँ पे, किसके अंदर, ड्रॉअर के अंदर। तो हमें नेविगेशन यहाँ कहाँ से निकालना पड़ेगा, प्रॉप से। और अगर आप इसको कंसोल करोगे इस नेविगेशन को, तो आपको यहाँ मिल जाएगा ओपन और क्लोज ड्रॉवर। देखो क्लोज ड्रॉअर, ओपन ड्रॉअर। अगर आप इस बटन पे क्लिक करोगे ना, आप क्लिक करवा के अगर इस बटन पे आप जैसे मान लो यहाँ पे मैं ऑन प्रेस करवाता हूँ, ऑन प्रेस, ठीक है, और अब ऑन प्रेस करा के मैं यहाँ पे नेविगेशन डॉट क्लोज ड्रॉअर लगाता हूँ, ठीक है, तो ये मेरा क्लोज हो जाएगा, क्लोज हो गया। यही चीज अगर मैं फिर से यहाँ किसके साथ करूं, नॉर्मल नेविगेशन के साथ करूं, तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगा, const navigation navigation equals use navigation. अब इस नेविगेशन से ये ओपन होना चाहिए, नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इस नेविगेशन के अंदर कोई भी ओपन और क्लोज डोर का मेथड अवेलेबल नहीं था। अब देखो मैं इसको सेव करता हूं, सेव करके ओपन तो यहां से हो जाएगा, बट क्लोज करने पे ये देगा एरर, दे दिया error, navigation dot close drawer is not a function. जबकि नेविगेशन तो हम मतलब यूज के अंदर यूज कर रहे हैं भाई, इस वाले नेविगेशन का जो रेफरेंस है इसके अंदर वो फंक्शन ही अवेलेबल नहीं है। वो अवेलेबल कहाँ पे है, इस वाले के अंदर से जो प्रॉप से निकाल रहे हैं, ठीक है। तो ये फर्क समझना होगा। आप जब भी नेविगेशन यूज कर रहे हो, अगर कोई भी दिक्कत आ रही है उसको कंसोल करके देखो कि उसके अंदर वो सेम फंक्शन अवेलेबल है या नहीं। अगर अवेलेबल है तो यूज करो, नहीं है तो फिर टेंशन ही मत लो, प्रॉप वाला यूज कर लो, ठीक है। तो इस तरीके से हमेशा चेक करके नेविगेशन को यूज किया करो, अगर कभी भी दिक्कत में फंस जाते हो तो यही सॉल्यूशन आपको काम आएगा, ठीक है। वीडियो अच्छा लगा है तो अभी कभी लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।